बिसमें लेख माय रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर जो है नब एडी एच के लिए शटल्स पढ़ेंगे सबसे पहला शटल जो है वह ग्लिसरो फॉस्फेट शटल है कोँसी जगा है तो यह साइटो अीटो अीक्ट 오्ल के बाद यह आउटर मेंब्रेन उसके बाद गी नीचे इंट्रमैंब्रेन स्पेस इंट्रमैंब्रेन के बाद यह जो है इनर मैत्रोखंड्रियल मेंब्रेन है यह में क्या लिखी Tuesday cm माइट्रो कॉंड्रियल मेंब्रेन है इंट्रा मेंब्रेन स्पेस है और यह इनर माइट्रो कॉंड्रियल मेंब्रेन है और यहां पर हमारा मैट्रिक्स है यह मैंने माइट्रो कॉंड्रियल के सेक्शन काटके आपको दिखा रही होगे किस तरह से हैं पहले अब हमारे पास मैंन हπα iddy통abdom कुर unit यहां पर एक इंजाइम से करता है जो कि यहां से हाईडोजन आइंज को ले कर वो ट्रांसफर कर देता है डाह्योक्स स्टॉन फाश्वेट पर Optimist डाहहे रोक्स स्टॉन फास्वेट कनवर्ट हो 3-phosphate के अंदर यह जो है NADS के अंदर convert हो जाता है NAD positive के अंदर और यहां पर हमारा पस क्या बन गया glycerol 3-phosphate और यहां पर enzyme हमारा कौन सा use हुआ है glycerol 3-phosphate dehydrogenase ठीक है glycerol 3-phosphate है glycerol dehydrogenase नहीं है यह बात आपने याद रखनी है glycerol 3-phosphate है यह आपने तब पढ़ा होगा जब आपने ग्लिकोन यह जाएंस इस पढ़े होगी वहाँ पर हम कहते हैं कि fat जब breakdown होता है तो वह एक glycerol देता है जो के फिर आगे जो है ना इनकी यूं conversion होती है वहाँ पर हमने उल्टा पढ़ा था कि glycerol 3-phosphate convert हुआ डिया-डॉक्षी-स्टोन-phosphate में with the help of glycerol 3-phosphate dehydrogenase ठीक है यह enzyme यहाँ पर यूजवा अब क्या होगा यह जो glycerol 3-phosphate हमारा synthesize हुआ है यह outer mitochondrial membrane यों cross करेगा और आज आएगा हमारे पास intramembranus space में यहाँ पर चले हो बाद में बताते हूँ यहाँ पर अब यह क्या glycerol 3-phosphate हमारे पास यहाँ पर आ गया यहाँ पर इंजाइम यूजवा वही वाला जो कि glycerol 3-phosphate तो convert करा देगा डाई-हाइडॉक्सी-सिटोन-phosphate के अंदर कि कि डाई-हाइडॉक्सी-सिटोन-phosphate दुबारा यहाँ पर आ जाएगा यह पूर एक cycle बन गया और यहाँ पर इस reaction के वैसे क्योंकि यहाँ पर भी dehydrogenation हो रही है यहाँ पर जो enzyme को भी यही वाला होगा glycerol 3-phosphate dehydrogenation यहाँ पर जो hydrogen release होगा उसको FAD लेगा ठीक है FAD लेगा और वो convert हो जाएगा FADH2 के अंदर आप यह देखें यानि कि इस वाले step के अंदर यहाँ पर NADH यूज हुआ लेकिन हमें क्या मिल रहा है FADH2 अब NADH तो 2.5 ATP बनाता है जबकि FADH कितनी बनाता है 1.5 ATP यानि कि इस step से हमें ज़्यादा energy नहीं मिलती यह जो shuttle है यह इतना ज़्यादा effective नहीं होता इसलिए हम prefer करते हैं Milleat shuttle को और बहुत सारे cells के अंदर जो है Milleat shuttle ही काम कर आता है यह वारा जो shuttle है बहुत कम cells के अंदर जैसे कि brain और जो होते हैं सैसे के white muscles है उनकी अंदर के वारा shuttle काम कर आता है जो universal shuttle है वो Milleat shuttle है इस वजए से हमें पूरा NADH ही मिलता है FADH2 नहीं मिलता लेकिन यह shuttle है इसलिए हमने इसे याद करना है अब यहां पर हमें FADH2 मिल गया है जो के यहां पर जाएगा और अपना जो इसने काम परफॉर्म करना होगा यहां पर हमें FADH2 की जरूरत होगी वो उसमें यूज होगा और तुबारा FAD हमें मिल जाएगा और यह साइकल चलता रहेगा अब यहां पर enzyme की differentiation करनी है यह कहां पर था cytosol में था तो इसको हम glycerol 3-phosphate dehydrogenase कौन सा cytosolik ठीक है यह cytosolik है लिख देने साथ में cytosolik और यह कौन सा है यह mitochondrial है ठीक है यहां पर यह लिखना है mitochondrial glycerol 3-phosphate dehydrogenase तो हमारा shuttle ऐसे complete होता है कैसे मैं दुबारा से बता देती हू सबसे पहले NADH जो है अपने हाइडोजन यहां के reduction यहां पर करेगा डायरोकसिस्टोन फॉसफेट की glycerol 3-phosphate में enzyme होगा glycerol 3-phosphate dehydrogenase cytosolik फिर यह इंट्रमेंब्रेन स्पेस के अंदर आएगा वहां पर दुबारा से glycerol 3-phosphate dehydrogenase जो के mitochondrial है इस बार वह इसे डायरोकसि के हम कर रहे हैं मैं लेट शटल ठीक है अब मैं लेट शटल के अंदर मैं वह वैसी classification करती हूं यह जो है cytosol cytosol के बाद यहां पर जो है outer mitochondrial membrane इसके बाद intramembranless space and then इधर क्या जाएगा inner mitochondrial membrane उसके बाद यह हमारे बास क्या आगया matrix ठीक है लिकी भी देती हूं outer mitochondrial membrane, intramembranous space and inner mitochondrial membrane यह matrix आगया अब यहां पर क्या होगा वही हमने एन एडिएच को ट्रांसपोर्ट करना है तो यहां पर एन एडिएच जो है वो convert होगा एन एडिपॉजिटिव के अंदर और किसकी conversion कराएगा यह oxaloacetate की conversion करा देगा मेलेट के अंदर ठीक है यह मेलेट में conversion क्यों कराएगा यह जो membranes है ना यह impermeable होती है oxaloacetate से इस वज़े से हमने इसे किसमें conversion करा दी मेलेट के अंदर यहाँ पर enzyme जो यूज होगा उसे हम बोलते हैं malade dehydrogenase ठीक है malade dehydrogenase enzyme जो है वो यहाँ पर यूज होगा अब यह जो malade हमारे पास बना है यह malade जो है आउटर mitochondrial membrane यह cross करेगा देन यह inner mitochondrial membrane को cross करेगा और यहाँ पर यह आजेगा हमारे पास intramembranus space के अंदर यहाँ पर यह आगे जो है ना intramembranus space में इनर को भी यह cross करेगा यहाँ पर ले आते हम ठीक है inner mitochondrial membrane को इसने cross किया और हमारे पास यह matrix के अंदर क्या आ गया malade अब यहाँ पर convert होगा दुबारा से oxaloacetate के नजए से के बाकिशटल के अंदर होता आ रहा है तो oxaloacetate जो यहाँ पर अब यहाँ पर क्या होगा एन इसके बदले में nad positive जो है वो convert हो जाएगा nadh यहाँ तक तो हमारा काम complete हो क्योंकि हम कहा चाते थे कि जो बाहर का nadh है वो अंदर आ जाए लेकिन अब यहाँ पर जो oxaloacetate है उसको वापिस पर पहुंचाना है मैंने आपको पहले बताया था कि यह जो है ना इसलिए यहाँ पर ट्रांसपोर्ट नहीं हो पार क्योंकि यह इंपर्मियबल oxaloacetate के लिए यहाँ पर तो हम उसी चीज़ पर स्टक हो गया है यहाँ पर इस वज़े से हम अंदर न अगर आपने प्रुटीम की मेटेबलिजम कंप्लीट कर लिए तो आपने ट्रांसमाइनेशन पर लिए होगी कि ग्लूटामेट जब oxaloacetate के सिनमें कनवर्ट यानि इनके साथ रियक्शन करवाता है तो इसके नतीजे में क्या बनता है oxaloacetate कनवर्ट हो जाता है इस यूज़ होंगे जो अमोनिया ग्रूप है वो ट्रांसफर हुआ है इसलिए हम इसे कहेंगे ट्रांसमाइनेशन अब हमारे पास aspartate और अलफा कीटो ग्लूटरेट यहां पर आगे हैं अब यह क्या करेंगे यह इस इनर और आउटर दोनों से गुज़रेंगे यहां से ग करेंगे जाएगा ऑकजालो एसे टेट के अंदर यानिकि इनका रियक्षिन दुबारा से यह होगा इस तोड़ा गंद मचके इसलिए मैं दूसरे कलर से उसकर इच्छी ग्रीन वाले को भूल जाए ठीक है यह कुछ नहीं है ऐस पार्टेट कनवर्ट हो जाएगा उक्जालो जाएगा दुबारा इस शेटल को चलाने के लिए ठीक है यहां तक ग्लूटामेट दुबारा मन जाएगा ठीक है यह थोड़ा सा रफ हो गया है मैं रिली सॉरी मैं दुबारा से इसक्लेन कर देती हूं कैसे ने डीएज से शुरू हुआ था एन्ने डीएज जो है इसने इस इसे वाएसे शेर्ट के अन्दर कनवर्ड होगा और इसे वाएसे ख्रॉटामेट के लिली सुरॉटा पर इनका रियक्शन फ़ेसमें दुबारा इंका रियक्शन होगा और यह जहां अपने फ्रेंड के सार शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करने अगर अभी तक आपने के जो है ना आप इसको शेयर करें वीडियो पसंद है तो आप लाइक भी करें लाइक देकर मुझे बहुत अच्छा लगता है